हलो फ्रेंज कैसे हैं आप सब उमिद करती हूँ आप सब अच्छे ही होंगे इस वीडियो में मैं बताऊंगी आप PDF फाइल को फ्री में डॉक मतलब वर्ड में कनवर्ट कैसे कर सकते हैं आज इसका ओन लाइन प्रोसेस बताऊंगी अगर आप लोग इसका ऑफ्राइन प्रोसेस जानना चाहते हैं तो वीडियो की नीचे कमेंट करना मैं आफ्राइन प्रोसेस भी आपके साथ शेयर करूँगी आचके विडियो में म तरीका दिखाऊंगी तो चलिए बिना देरी किये बढ़ते हैं वीडियो की तरफ उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है तो थैंक यू और जिन्होंने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दे सबसे पहले आप अपने ब्राउजर ओपिट कीजिए और गूगल पे जाईए यहाँ सर्च बॉक्स पे PDF2Doc टाइप करके सर्च कीजिए और यहाँ First Option पे क्लिक कीजिए यहाँ आपको PDF2Doc के अलावा PDF2Text, PDF2JPG और भी कई Converting Option देखने को मिलेगा आज मैं PDF फाइल को वर्ड पे कनवर्ट करके बताऊंगी यहाँ पहले से PDF2Doc सिलेक्ट है तो मैं एक PDF फाइल को अपलोट करती हूँ अपलोट फाइल पे क्लिक करके अपलोट होने के बाद यह आटोमेटिक कनवर्ट हो जाएगा कनवर्ट कम्पलिट होने के बाद डाउलोड और पे क्लिक करके फाइल को डाउलोड करती हूँ यहाँ मैं डाउलोड फाइल से फाइल को डेक्सटो पे कापी करती हूँ यह folder अभी zip format पे हैं इसको सबसे पहले extract करना परेगा extract होने के बाद folder को open करेंगी यहाँ आप converted file को देख सकते हैं यह doc format में download हुआ है इसको open करके दिखाते हूँ यहाँ आप चाहे तो इसे edit और modify भी कर सकते हैं यहाँ उपर enable editing पे click करके edit कर सकते हैं यहाँ आप कोई भी word या sentence को delete कर सकते हैं और कुछ भी word type कर सकते हैं यह तो हो गया first method अभी मैं आप लोगों को second method दिखाती हूँ फिर से आपको google पे जाना है और उपर right corner पे जो apps का icon दिख रहा है वहाँ click कीजिए नीचे drive का option दिखेगा उससे click कीजिए यहाँ left corner पे new पे click करें और file upload पे click करके file को upload करें मैं फिर से वही same file को upload करती हूँ upload हो रहा है यह इसे upload होने देते हैं file का size जितना ज़्यादा होगा upload होने में उतना time लगेगा upload होने के बाद उस file पे right click करें यहाँ open width पे करसल लेके जाए और google doc को select करें इसको process होने देते हैं जैसे कि आप देख पा रहे हैं यह word format में आ गया इसे चाहो तो आप save कर सकते हैं save करने के लिए उपर left corner पे file पे click करें और download पे cursor को लेके जाए और google doc को select करें file download हो रहा है मैं इसे copy करके desktop पे save करती हूँ इस file को edit करना चाहते हैं तो उपर enable editing पे फिर से click करके edit कर सकते हैं edit करने के बाद इसे save कर सकते हैं अगर आपके मन में कुछ सवाल है तो आप video की नीचे comment कर सकते हैं और हमेशा की तरह अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि हमारे वीडियो के नॉटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलें तब तक मैं आपके साथ नेक्स वीडियो में नई टॉपिक के साथ फिर मिलूंगी थैंक यू